जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते।
Navratri पर्व के आठवें दिन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं दुर्गा सप्तशती के आंतरिक अर्थ की। जब बात देवी की हो रही है, देवी से जुड़ी कथाओं की हो रही है, तो उन सबके पीछे एक आंतरिक अर्थ छुपा होता है। देवी महात्म्यम में जितने भी असुर आते हैं उन सबका भी एक अर्थ है। जैसे कि महिषासुर। महिषासुर वो असुर था जिसका आधा भाग भैंस का और आधा मानव का था। भैंस आलस्य, जड़ता और तमोगुण को दर्शाता है। इसी तरह से धूम्रलोचन, जब दुर्बुद्धि के कारण हमारी दृष्टि धुंधली होने लगती है और हमें सत्य और असत्य का भेद समझ नहीं पाता है तो वे धूम्रलोचन हो जाता है। इसके पश्चात आते हैं रक्त बीज। रक्त बीज क्या है? हमारे अंदर बसी इच्छाएं, अनंत इच्छाएं। जैसे ही आप किसी एक इच्छा की पूर्ति करते हैं तो दूसरी उभर कर बाहर आ जाती है और हम इच्छा पूर्ति के इसी भवंडर में फंस जाते हैं। इसके बाद आते हैं चंड और मुंड। चंड और मुंड अज्ञान और अनुचित कर्म के प्रतीक हैं। जहां ज्ञान ही नहीं है वहां सही कर्म हो कैसे सकता है? तत्पश्चात आते हैं शुंभ और निशुंभ। ये दोनों मद और लोभ के प्रतीक हैं जो अहंकार को बढ़ावा देते हैं। और यदि हम इन सभी दुर्गुणों के, इन असुरों का जो हम सभी में बसे हैं, हम सभी में छुपे हैं, यदि हमें इनका नाश करना है तो वे केवल और केवल देवी की साधना और देवी की भक्ति के प्रकाश से ही हो सकता है। तो इसी प्रकार आइए हम दुर्गा सप्तशती पारायण के आंतरिक अर्थ को और बेहतर तरीके से समझते हैं।
ओम श्री साई राम। सन उन्नीस सौ बासठ में आ, स्वामी ने वेद पुरुष सप्ताह ज्ञान यज्ञ आरंभ किया था। अभी हम 2024 में हैं। ठीक बासठ वर्ष पहले वेद पुरुष सप्ताह ज्ञान यज्ञ आरंभ हुआ था। और वेद पुरुष सप्ताह ज्ञान यज्ञ में हम देखते हैं कि पूर्णचंद्रा हॉल के जो स्टेज है, स्टेज में आगे रुद्र होमम चल रहा होता है, दाईं ओर देखें तो कुंकुमार्चन हो रहा होता है, सहस्त्र लिंग अर्चन हो रहा होता है, बाईं ओर देखेंगे तो सूर्य भगवान का पूजा सूर्य नमस्कार के रूप में हो रहा होता है। कुछ पंडित बैठे रहते हैं स्टेज में, रामायण का पारायणम चल रहा होता है, श्रीमद् भागवतम का पारायणम चल रहा होता है, देवी भागवतम का पारायणम चल रहा होता है, दुर्गा सप्तशती जिसे हम देवी महात्म्यम कहते हैं उसका भी पारायण होता है।
2003 में स्वामी के आशीर्वाद से हम स्टूडेंट्स, उस समय हम कुछ 18 स्टूडेंट्स थे, वेद नारायण सर के नेतृत्व में हमने स्वामी की अनुमति से दुर्गा सप्तशती पारायण आरंभ किया था। जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारे बाबा भोले बाबा हैं, भोले शंकर हैं। जब समुद्र मंथन हुआ था और जब हालाहल निकला था तो भोले शंकर खुद आगे जाकर विष को धारण किए थे। उसी प्रकार हमारे बाबा भी भोले नाथ हैं। अपने पूरे जीवन काल में कितने सारे हज़ारों डिवोटीज़ के उन्होंने कष्ट, उनके बीमारियों को ग्रहण किया था, ये सब हम जानते हैं। और 2003 में एक बड़ी घटना घटी थी, उन्होंने कुछ बड़ा अपने ऊपर ले लिया था। तो उस समय एक छोटा सा मीटिंग हुआ था और वेद नारायण सर ने कहा था कि स्वामी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए उस संकल्प से हम ये देवी पारायणम करते हैं। और उस समय मैं 20 साल का था, सेकेंड ईयर अंडर ग्रेजुएट का स्टूडेंट था, और उन्होंने पाठ विधि हमें समझाया था। और चूँकि संकल्प इतना पवित्र था और मुझे बचपन से देवी माँ मतलब बहुत ही प्रिय है, तो मैंने बोला कि मैं ज्वाइन करूँगा। उस प्रकार मेरा इंट्रोडक्शन हुआ देवी पारायणम के साथ। और मुझे पता नहीं था कि बैठ के पाँच छः घंटा बैठना पड़ेगा, क्योंकि मुझे लगा तेरह चैप्टर है, सप्तशती यानी सात सौ श्लोक, भगवत गीता में भी सात सौ श्लोक है, दुर्गा सप्तशती में सात सौ श्लोक है। लेकिन दुर्गा सप्तशती पाठ करने का एक विधि है, उसके पहले एक पूर्वांगम होता है, फिर पाठ होता है, उसके बाद उत्तरांगम होता है। और पूर्वांगम में नवांगम होते हैं। नवांगम में पहले तो हम तीन ओमकारम करते हैं, लेकिन नवांगम पहले हम न्यास करते हैं, अंगन्यास और करणन्यास, और आवाहन, देवी को आवाहन आवाहन करते हैं, अपने शरीर में आवाहन करते हैं। उसके बाद नामानी, आवाहन करने के बाद हम नमन करते हैं। उसके बाद अर्गलम, अर्गलम स्तोत्र में सत्ताईस श्लोक हैं, जिसमें कि एक श्लोक बार बार आता है, रूपम देही, जयम देही, यशो देही, द्विषो जही, जिसका अर्थ है उस समय जब मैं बीस साल का था मुझे लगता था कि अच्छा रूप मिलेगा, लेकिन उसको एक्चुअली उसका गहरा अर्थ यह है कि आध्यात्म रूप हमें मिलेगा। जयम देही यानी विक्ट्री, जीत, यश मतलब कीर्ति, और द्विषो यानी शत्रुनाश। तो ये अर्गला स्तोत्र है। उसके बाद हम कीलकम करते हैं। कीलक, कीलकम का अर्थ होता है, कीलकम का एक्चुअल मीनिंग है लॉक करना, यानी उसे बंद करना। जो भी एनर्जी, जो भी ऊर्जा उत्पन्न हो रहा है उसे लीक ना होने दे, उसे बचा के रखें, उसे हम कीलकम कहते हैं। कीलकम करते हैं। उसके बाद हृदयम, हृदय में बहुत सारे देवी के बीज मंत्र का पाठ होता है। हृदयम, फिर ध्यानम, फिर दलम, उसके बाद कवचम। तो ऐसे नवांगम होते हैं। देवी कवचम के बाद हम देवी सूक्तम पढ़ते हैं, तो इसके बाद पूर्वांगम हो जाता है। उसके बाद हम देवी का तेरह चैप्टर पढ़ते हैं। और उसका भी दो तरीका होता है, या तो हम तेरह चैप्टर एक साथ पढ़ पढ़ लेते हैं, या तो फिर हम सप्ताहम के तौर पे, यानी पहले दिन हम पहला चैप्टर पढ़ते हैं, दूसरे दिन सेकंड एंड थर्ड, दूसरा और तीसरा, तीसरे दिन चौथा चैप्टर, चौथे दिन पाँच छः सात आठ चैप्टर, फिर पांचवें दिन नौ और दस, छठवें दिन ग्यारहवा चैप्टर और सातवें दिन बारह और तेरह चैप्टर। इसे हम सप्ताहम कहते हैं। इससे क्या होता है कि जब हम करते हैं तो हम दो तीन घंटे में पाठ कर सकते हैं, लेकिन अगर हम पूरा करने लगे तो शायद तीन चार पाँच घंटा भी लग सकता है। तो उस समय जब मैं पहला बार शुरू किया था तो छः घंटे लगे थे। शुरुआत में जब मैं बैठा तो जितना जो कहते हैं ना, जब हम कुछ नया अनुष्ठान लेते हैं, पहला एक दो दिन बहुत कष्ट होता है, लेकिन अब मैं बीस साल से कर रहा हूँ माँ के आशीर्वाद से, स्वामी के आशीर्वाद से, और मैं इसे कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि इसे प्लीज़ आरंभ करें। कई बार आ, कोई भी साधना आप करने जाएंगे ना तो कुछ लोग आपके दिमाग में कुछ डाउट डाल देते हैं, ठीक है, कि अगर आप बीज मंत्र का उच्चारण गलत कर देंगे तो इसका कुप्रभाव होगा, माँ क्रोधित हो जाएगी, माँ दंड देगी। तो ये सब डराते हैं लोग, और कई लोग इसलिए देवी साधना नहीं करते हैं। और कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि ये तो तेरह चैप्टर में हो क्या रहा, अगर पढ़ेंगे तो देखेंगे तो माँ दुष्टों का, असुरों का एक के बाद पहले शुंभ, पहले ये जो मधु और कैटभ का वध होता है विष्णु के हाथों में, उसके बाद महिषासुर का, धूम्रलोचन का, शुंभ, निशुंभ, चंड, मुंड, इतने सारे असुरों का वध हो रहा है। तो इससे व्यक्ति के अंदर क्रोध का स्वभाव आ जाएगा। तो कुछ लोग मुझे आके बोलते थे तुम देवी के सौम्य रूप का आराधना करो, सरस्वती माँ का आराधना करो, दुर्गा का आराधना मत करो, तुमको गुस्सा ज़्यादा आएगा। ये सब गलत सोच विचार है, क्योंकि बाद में अगर आप अगर देखेंगे, जो मैं मुझे बीस साल के दौरान जो मुझे अनुभूति हुआ है, जो भी आसुरिक प्रवृत्ति हमारे अंदर है उसका नाश हो रहा है जब हम देवी को आह्वान करते हैं। ये जो काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य है हमारे अंदर, और जो तमोगुण और रजोगुण का जो प्रभाव है उसका उसका उस उस पर हम जीत पाते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि कई लोग इस कारणवश देवी का आराधना नहीं करते हैं। और जो लोग ये सोचते हैं कि माँ के दंड दें तो कोई बात नहीं, माँ दंड दे तो कोई बात नहीं, माँ से ही तो दंड मिल रहा है। क्योंकि जब हम देवी को माँ रूप में प्रार्थना करते हैं, एक एक्चुअली चौथे चैप्टर में जब माँ महिषासुर का वध कर देती है तो देवता लोग आके बोलते हैं, माँ ये बहुत आश्चर्य की बात है कि आपके इतने सुंदर मुखमंडल को देखकर भी उन असुरों ने आपके ऊपर प्रहार किया, ये तो बहुत चौंकाने वाली बात है। तो फिर दूसरा देवता बोलता है, अरे ये तो कुछ भी नहीं है, जब वही चेहरा रौद्र काली के रूप में परिवर्तित हो गई तो उसको देखते साथ उसको मर जाना चाहिए था, लेकिन वो फिर भी आके लड़ा, ये भी उसमें भी आपकी कृपा है। तो तीसरा देवता बोलता है, अरे तुम्हें पता नहीं है, वो जीवित इसलिए रहा ताकि माँ के अस्त्रों से उसका वध हो, ताकि उसे मोक्ष मिले। तब मैं सोचता था ये राक्षस लोग भी कितने लकी हैं, क्योंकि माँ माँ के हाथों में वध मिला, कम से कम माँ का दर्शन तो मिला उन्हें। तो ये मेरे विचार। तो मैं ये बोलूँगा, अगर आप देवी उपासना कर रहे हैं, माँ से डरना नहीं है। माँ दंड क्यों देगी, माँ तो माँ होती है। गलती करते हैं तो लास्ट में हम क्षमा प्रार्थना करते हैं, लेकिन अपने जितना आपके अंदर यथाशक्ति है सिंसियरली आपको करना है। और देवी पारायणम के समय कुछ रूल्स एकदम इंपॉर्टेंट है। अब हम साई सर्कल में है, हम साई डिवोटीज़ में हैं, तो कुछ कुछ चीज़ तो आउट ऑफ सिलेबस है। जैसे स्वामी ने कहा है कि if you are a devotee, अगर तुम मेरे भक्त हो तो तुम नॉनवेज नहीं खा सकते हो, तुम स्मोकिंग नहीं कर सकते हो, धूम्रपान नहीं कर सकते हो, तुम शराब नहीं पी सकते हो। ये तीन चीज़ें हैं, ये तो हमें बोलने का आवश्यकता भी नहीं है। लेकिन अगर आप देवी पारायणम कर रहे हैं तो ये स्ट्रिक्टली आपको प्योर वेजिटेरियन डाइट होना चाहिए। ये तो हमें, हालांकि हम डिवोटीज़ को बोलने का आवश्यकता नहीं है, लेकिन ये इस ज्ञान का होना आवश्यक है कि नॉन वेज और धूम्रपान और नशीली पदार्थों का सेवन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप माँ को आह्वान कर रहे हैं, आप माँ को अपने शरीर के अंदर आप बुला रहे हैं। अब जब देवी पारायणम करते हैं तो माँ आपके अंदर प्रवेश होती है, एक्टिवेट होती है। तो स्वच्छ रहना पहला रूल है। आपको बहुत इसको अनुष्ठान कहते हैं। जो एक हफ्ता का जो अवधि होता है या Navratri के नौ दिन में आपको स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन फॉलो करना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और उसके अतिरिक्त मैं ये नहीं समझता कि माँ के क्रोधित होगी या फिर माँ दंड देगी, ये सब बहकाने वाली बात है। और एक्चुअली माँ परीक्षा करती है ये सब डाउट्स लाके कि तुम कितने अपने संकल्प में दृढ़ हो, क्योंकि ये सब सबके डिवोटी, सब डिवोटीज़ के सामने डाउट आते हैं, लेकिन डाउट आने से भी अगर हमारा प्यार उससे भी अधिक है तो हम रुकेंगे नहीं, हम आगे बढ़ेंगे। और वही हुआ मेरे साथ भी। हालांकि उस समय कुछ लोग डराए थे, बीच में एक देवी उपासक भी आके मेरे को बोले थे कि एक बंदे ने स्पेलिंग मिस्टेक गलती, भार्याम रक्षति भैरवी एक श्लोक आता है कवच में, मतलब उसने कुछ तो उल्टा बोला तो उसकी वाइफ का निधन हो गया। तो ऐसे से ऐसे ऐसे बात जब वो बोलते हैं तो अंत में हम क्षमा प्रार्थना क्यों रखते हैं? क्षमा प्रार्थना हम लोग वेदम करने के बाद भी क्षमा प्रार्थना करते हैं। मेन चीज़ मैं देखा हूँ अपने बीस साल के अनुभव में कि आपका जो अंदर का संकल्प होता है वो प्योर होना चाहिए। अगर आपका शुरू, शुरू का संकल्प प्योर है, हमारा संकल्प क्या था कि इस पारायणम से जो पुण्य अर्जित होता है, स्वामी ने क्या कहा है, संभवामी युगे युगे, मैं हमेशा हर युग में आऊँगा। तो और स्वामी ने एक डिस्कोर्स में ये भी कहा था कि जो भी मैं अंदर अपने अपने शरीर में जो भी अपना पीड़ा ले रहा हूँ डिवोटीज़ का, उसका मेडिसिन द्वारा कोई निवारण नहीं है, मात्र आपकी प्रार्थना, डिवोटीज़ के प्रार्थना से ही उसका निवारण होगा। तो चूंकि हमारा संकल्प यह है कि अब भगवान हालांकि शरीर रूप में प्रत्यक्ष हमारे सामने नहीं है, लेकिन वही भगवान बार बार आएंगे, संभवामी युगे युगे, और जब वो आएंगे तो हम लोग भी आएंगे, क्योंकि हम हम भगवान को छोड़ने वाले नहीं आराम से। तो जब भी आएंगे हम चाहते हैं कि भगवान एक स्वच्छ स्वस्थ शरीर में रहें, और उस संकल्प को लेकर हम ये जो भी ये जो भी पुण्य अर्जन हो रहा है उसको इंश्योरेंस डिपॉजिट के रूप में हम स्टोर कर रहे हैं। ये हमारा संकल्प है। तो ये था द प्यूरिटी ऑफ संकल्प हम कह सकते हैं। अब कुछ कुछ चीज़ जो मैं बताना चाहता हूँ, जैसे कि जब शुरू में जब देवी पारायणम में पढ़ता था तो पहला चैप्टर देखो तो मधु और कैटभ नाम के दो असुर विष्णु जी के कान से, कान के कर्णमल से प्रकट होते हैं, मल, और ब्रह्मा जी को देखते साथ ब्रह्मा जी पर वार करने का आयोजन करने लगते हैं। तो ब्रह्मा जी तुरंत काली माँ को आह्वान करते हैं और बोलते हैं, या देवी सर्वभूतेषु निद्रा रूपेण संस्था नमस्तस्य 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 नमो नमः। विष्णु जी जो निद्रा रूप में है, आप माँ प्लीज़ उनको उठाइए ताकि वो इनसे मेरी रक्षा करें। और विष्णु जी उठते हैं और पाँच हज़ार साल तक उनके साथ बाहु युद्ध करते हैं। तब जब मैं शुरू के दो तीन साल जब मैं पढ़ता तो मैं सोचता पाँच हज़ार साल विष्णु से, विष्णु भगवान युद्ध कर रहे हैं मधु और कैटभ से। तो शुरू शुरू में मेरा टारगेट ये था कि मेरे को पूरा पारायणम करना है, मैं विधि में था। लेकिन धीरे धीरे मैं उसका जो बोलते हैं आंतरिक अर्थ क्या है वो समझने का कोशिश करने लगा और उससे पता चला कि मधु और कैटभ काम और क्रोध के प्रतीक हैं, ठीक है। और विष्णु जी जो अपने हाथ से युद्ध करते, बाहु युद्ध करते हैं और जो कि पाँच हज़ार साल तक चलते हैं, कुछ कुछ हमारे अंदर जो वासनाएं हैं उसको शायद जीवन काल तक हम हमें उसके साथ संघर्ष करना पड़ेगा। लेकिन देवी कृपा से, डिवाइन ग्रेस से हम जल्दी भी उससे जीत सकते हैं। लेकिन कर्म, ये हाथ मतलब कर्म होता है, तो कर्म योग जिसे हम कहते हैं कि निश निष्काम कर्म, जब हम सेवा में अपने आप को इन्वॉल्व करते हैं तो ये जो काम और क्रोध की तीव्रता जो हमारे अंदर है वो कम होने लगते हैं, वो कम। इसीलिए स्वामी से सेल्फलेस सर्विस, स्वामी कहते हैं कि सेल्फलेस सेवा करो, इससे ऑटोमेटिकली हमारे अंदर के दुर्वासना, एज अ मनुष्य, हम एक मनुष्य हैं, हमारे अंदर मानव प्रवृत्ति है, दैवी प्रवृत्ति है, पाश्विक प्रवृत्ति है, पशु वाला प्रवृत्ति है, और सबसे नीचे गिरा हुआ दानवीय प्रवृत्तियां भी है जो कभी-कभी कुछ सिचुएशन में बाहर निकल के आ सकती हैं। तो अधिकतर टाइम हम देखेंगे तो हम ये जो पाश्विक प्रवृत्ति और दैविक प्रवृत्ति के बीच में हम ऐसे आगे पीछे होते रहते हैं। तो जब हम देवी पारायणम करते हैं, जब हम भजन करते हैं, जब हम सेवा करते हैं, तब हम दैवी प्रवृत्ति की ओर जाते हैं। और जब हम सत्संग करते हैं, और जब हम सत्संग करना बंद करते हैं, भजन कम करते हैं, अपने जीवन में आध्यात्मिक तत्वों को कम करना करना शुरू करते हैं, तो हम देखते हैं हमारे अंदर जो पाशविक प्रवृत्तियों का जकड़ और जो पकड़ बढ़ जाता है। और कभी-कभी हम इतने घिनौने काम भी कर लेते हैं जो कि हम हमें खुद आश्चर्य होता है कि मैंने ऐसे किया कैसे, वो दानवीय प्रवृत्तियाँ होती हैं। तो इससे बचे रहने का एक ही उपाय है कि सत्संग में रहो, भजन करो, देवी पारायणम करो, माँ का आशीर्वाद रहेगा, हम सही मार्ग में रहेंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो हमें दिमाग में रखना है। फिर आगे हम जाते हैं महिषासुर वध। अब जब मैं शुरू शुरू में पढ़ता था महिषासुर, एक समय वो सिंह के रूप में है, अगले क्षण वो हाथी बन जाता है, अगले क्षण वो खड़गधारी पुरुष बन जाता है, अगले क्षण वो भैंसा बन जाता है। तो पढ़ने में अजीब लगता है, लेकिन बाद में समझ में आता है कि ये तो हमारा राजसिक प्रवृत्ति है, हमारा राजसिक मन है, क्योंकि हमारा मन हमेशा बदलते रहता है। और उसको अगर हम अपने मानवीय प्रवृत्ति और मान, मान, मानवीय एफर्ट, जिसे हम कहते हैं ह्यूमन एफर्ट के द्वारा अगर हम कोशिश करें, ठीक, वो कभी नहीं हो पाएगा। उसके लिए दैवी शक्ति को आह्वान करना ज़रूरी है। उसके अगर वो हम नहीं करेंगे तो ज़िंदगी भर हम उसके साथ जूझते रह जाएंगे। फिर हम और थोड़ा आगे जाएंगे तो हम देखते हैं रक्त बीज है, उसको उसका गला कटता है तो खून गिरता है तो और उसके जगह और सौ रक्त बीज पैदा हो जाते हैं। तो उसमें दिखाया देवी के विभिन्न रूप एक एक रक्त बीज से लड़ लड़ते हैं और बाद में देखते हैं कि वो बढ़ते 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 करोड़ों के तादाद में। अब हाल ही में कोविड हुआ था 2019-20 में, हम जानते हैं कोविड के समय क्या हुआ था। अभी देखिए कोविड, अभी कोविड वायरस आया, उसको हम लोग म्यूटेटिंग वायरस बोलते हैं। म्यूटेट मतलब अभी अगर आपका सामने का शत्रु बदल रहा है अपने रूप को, अभी आप तलवार से वार कर रहे हैं तो फिर वो अपना रूप बदल रहा है, तो तलवार इफेक्टिव नहीं है। तो अभी ये वैक्सीन काम कर रहा है तो अभी ये वैक्सीन इफेक्टिव क्योंकि म्यूटेशन हो गया है, तो अब दूसरा वैक्सीन यूज़ कर रहे हैं। तो हम देखें जब महामारी आता है तो जो महिषासुर का रूप भी हम देखें, और अगर एक व्यक्ति को होता है तो फिर उसके बाद दस व्यक्ति को, दस से सौ, सौ से हज़ार, जिस तरह वो फैल रहा था रक्त बीज की तरह, वो हमारे कंट्रोल के बाहर था। तो हम देखते हैं महिषासुर और रक्तबीज महामारी में कैसे, अभी 2019, 20, 21 की बात है, हमने देखा था। और माँ ने देवी रहस्य में कहा है, जो तीन चैप्टर आते हैं, तेरह चैप्टर के बाद तीन चैप्टर आते हैं देवी रहस्य, उसमें कहा कि जब भी मानव जाति पर प्रहार होता है या महामारी आता है, जब युद्ध होता है, तो मैं प्रकट होंगी, मैं बचाऊंगी। ये माँ का आश्वासन है। और जैसे भगवान कहें, संभवामी युगे युगे यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामी युगे युगे। ये भगवान का आश्वासन है। माँ भी आती है हमें बचाने के लिए। फिर और आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे वहाँ पे शुंभ और निशुंभ है। उसके पहले ऑफकोर्स चंड और मुंड का वध होता है, और इसीलिए माँ को हम चामुंडा भी कहते हैं। चंड का अर्थ क्या होता है? जो बहुत तीव्र होता है। कभी कभी क्या होता है, हम अपने अंदर के दुर्वासनाओं को रोकने का कोशिश करते हैं, जिसे हम आ, लेकिन क्या होता है उसके बाद भी मन की जो तीव्रता होता है उसको हम लोग कंट्रोल नहीं कर, इसीलिए कई लोग कई सालों बाद भी अपने क्रोध को या अपने कुछ जिसे हम कमजोरियों को काबू नहीं कर पाते, क्योंकि उस उसके अंदर का जो चंड है और उसके अंदर का जो मुंड है अभी भी ताकतवर है। तो इसीलिए चंड और मुंड को अगर उसका वध करना है तो आपको चामुंडा के सामने जाके शरणागत होना पड़ेगा। इसीलिए हमें माँ के सामने शरणा, माँ ये हमारे अंदर ये कमजोरी है, प्लीज़ आप कुछ करो। और माँ अपने तरीके से माँ उसका निवारण करते हैं। मुझे अभी भी याद है, हमारा एक प्रोफेसर थे, वो पचपन साल के उम्र में आए थे, यूरोप के थे, डेनमार्क वाले थे। तो पचपन साल की उम्र में वो स्वामी के पहले पास पहली बार आए थे और स्वामी ने उन्हें बुलाया, उनके पत्नी को बुलाया, interview दिया और स्वामी ने बहुत प्यार बरसाया। उसके बाद वो स्वामी का बुक्स पढ़ने लगे और पढ़ते पढ़ते देखे कि स्वामी ने लिखा है कि नॉन वेज अलाउड नहीं है, मतलब if you are devotee तुमको नॉन वेज नहीं खाना। और वो बचपन से उसको मछली बहुत पसंद था। तब वो जब जब डेनमार्क वापस जाता है तो फिर मछली छोड़ने का बहुत कोशिश करता है, लेकिन तीन चार महीने के बाद उसका उसको रोका नहीं जा रहा था और वो मछली खा लेता और खाने के बाद उसको बहुत ख़राब लगता था, अरे स्वामी का एक छोटा सा चीज़ मैं फॉलो नहीं कर पा रहा हूँ, उसको बहुत अंदर से गिल्ट फील हो रहा था।
और ऐसा एक साल पूरा चला। फिर एक दिन वो इतना हताश हो गया था, स्वामी के फोटो के सामने जाके इतना रोया, स्वामी मैं पूरा कोशिश कर रहा हूँ लेकिन हो नहीं पा रहा, स्वामी आप ही कुछ करो। और उस दिन स्वामी ने उनको एक सपना दिखाया। उस सपने में, उस सपने में वो देख रहे कि वो एक मछली के, मछली के रूप में है, बस उनका चेहरा है लेकिन पूरा शरीर जो मछली का उन्हीं का है। और वो देख रहे हैं कि एक मछली पानी के अंदर एक कुछ चीज़ ऐसे लटक रहा है और वो जाके उसको पकड़ता है, और जैसे पकड़ता है अगले क्षण वो हवा में है। और जब वो हवा में आता है तो वो बोलता है कि दो चीज़ हुआ, एक तो तीव्र पीड़ा उसके गले में हुआ, उनके गले में हुआ एज अ मछली, और चटपटाहट, जब जब सांस नहीं ले पाते, तो ये जो पेन इतना था, दर्द इतना था कि उस दर्द के कारण वो उठ गए निद्रा से, और उठने के बाद भी उनके गले में दर्द था। तब उनको लगा कि अगर किसी जीव को इतना पीड़ा सहना पड़े तो नहीं, तो उस क्षण से उन्होंने छोड़ दिया। तो स्वामी को पता है किस तरीके से, अब स्वामी के पास मास्टर कीज है, हर एक ताला का, हर एक हमारे अंदर एक एक, एक ना एक ताला है और हम कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं। कौन सा चाबी किसको लगेगा भगवान को मालूम है। तो इसीलिए हमें भगवान के सामने भगवान का आश्रय लेना पड़ेगा। तो अब आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे नौवें और दसवें चैप्टर में शुंभ और निशुंभ का वध होता है। अब मान लीजिए आपके सामने एक शीशा है, शीशा के उस तरफ आम लटका हुआ है और शीशे में आपने काला रंग पेंट कर दिया आपने। आपको चूंकि शीशे में काला पेंट लगा हुआ है, आप इस बात से अनभिज्ञ हैं कि शीशे के उस तरफ एक आम लटका हुआ है। तो ये जो काला रंग है तमोगुण का प्रतीक है, तामसिक है। अभी मान लीजिए एक शीशा है और उस तरफ आग जल रहा है, आग जलने के कारण धुआं है और धुआं से एक फल कभी दिख रहा है कभी नहीं दिख रहा है, इसे हम विक्षेप कहते हैं। ये राजसिक प्रकार का अवरोध कह सकते हैं इसे, ठीक है। तीसरा जो अवरोध है, शीशा है, आपको आम दिख रहा है और आम को आप देखते हैं और सोचते हैं कि मैं समझ गया, हाँ मैं आम को देख लिया। और हम कई सब साधक जो स्वामी के यहाँ भक्त हैं, हम लोग कई प्रवचन अटेंड करते हैं, स्वाध्याय करते हैं, स्वामी के लिटरेचर पढ़ते हैं, सत्संग करते हैं और हम समझते हैं कि हम समझ गए हैं। ये वही हो गया कि हम आम को देख रहे हैं, हम देख लिए बस। लेकिन जब तक हम आम को काट के उसको चखे नहीं अपने जिह्वा से, तब जब तक हम स्वामी के टीचिंग्स को हम अनुभव नहीं किए तब तक हम वहाँ तक पहुँचे नहीं हैं। तो स्वामी भी कहते हैं कि इसका कारण है वो शुंभ निशुंभ जो है, एक है अज्ञानता। किस चीज़ का अज्ञानता है आपको? उस रस का, उस टेस्ट का आपको अज्ञान है। दूसरा चीज़ है क्योंकि आप उस टेस्ट या उसको चखे नहीं है, वो अज्ञान है, इसीलिए आप अपने आप में संतुष्ट है कि हम पहुंच गए। तो ये जब तक आप जब संतुष्ट है तो आप प्रयत्न करेंगे नहीं, आप वहीं के वहीं अटके रह जाएंगे और शायद कितने जन्म आपको लगेंगे ये समझने के लिए कि अरे मैंने चखा नहीं है। नहीं तो ये अगर हम ज्ञान को अगर इंटेलेक्चुअली, अगर दिमाग से हम समझ के हम रुक जाएंगे तो वहीं रुक जाएंगे। तो हम लोग का तीसरा स्टेप जो है, जिसको शुंभ और निशुंभ को सरस्वती माँ तोड़ती है, का वध करता है। तो पहला तो शीशा को तोड़ना है। शीशा हालांकि काला पेंट से बेहतर है, धुआं से बेहतर है, लेकिन सत्व गुण भी एक अवरोध है। हमें सत्व गुण के परे जाकर आम जो कि अमृत तत्व है, जो अमृत है, उसको चखना है। और ये सब अनुभूति, ये सब मुझे 20 साल, जो पिछले 20 साल में धीरे धीरे स्वामी जब हम पारायणम करते हैं, जब हम प्रार्थना करते हैं, एक एक सत्य किसी ना किसी माध्यम से, किसी ग्रंथ से सामने प्रकट होकर आती है और तब हम समझते हैं इसकी गहराइयाँ। तो एक तो है दुर्गा सप्तशती तेरह चैप्टर हम अगर पढ़ेंगे तो उसका एक अर्थ है, ठीक है, लेकिन उसका जो अंतर अर्थ है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि वो हमारे जीवन से लगा हुआ है। और स्वामी इसका और एक उदाहरण देते हैं कि जैसे कि अगर हमारे अंदर रजोगुण है, तमोगुण है और सत्वगुण है। स्वामी उदाहरण देते कि एक कोयला देखो, अगर तुम कोयला काला होता है, काला हालांकि कई ग्रंथों में लिखा है काला तमोगुण का प्रतीक होता है। अगर कोयला को तुम धोते हो, तुम कितना भी धो लो वो सफ़ेद नहीं होने वाला है। कोयले को तुम जब जलाओगे, तुम आग लगाओगे, आग लग के वो जब लाल हो जाता है, लाल रजोगुण का प्रतीक होता है, लाल होता है, फिर जब ठंडा होता है तब वो वाइट भस्म हो जाता है, सफ़ेद हो जाता है। तो किसी भी व्यक्ति को अगर वो ये सोच रहा है कि मैं डायरेक्टली मैं सीधा जाके सत्व, तमो से सत्व जाऊंगा, नहीं होगा। एक व्यक्ति जो बैठा हुआ है, देखने में लग रहा है बैठा हुआ है, अब पता नहीं वो मेडिटेशन कर रहा है या सो रहा है, देखने में लग रहा है कि वो या तो मेडिटेशन कर रहा है। तो जो लोग, ये तो हमें अपने सोचना है कि मैं लेजी हूँ, मैं आलस आलसी हूँ, तो मुझे रजोगुण यानी काम में लग जाना चाहिए, काम इतना करना चाहिए। उसके बाद उसको भी एक एक अवस्था आता है जिसके बाद हमें शांत होना पड़ता है, तब सत्वगुण में आ सकते हैं। डायरेक्टली हम तमोगुण से सत्वगुण की ओर नहीं जा सकते हैं। तो ये भी उदाहरण स्वामी कहते हैं कि महाकाली, पहले देखिए मधु और कैटभ जो मल है, सबसे ग्रॉस, जिसे हम सबसे स्थूल कहते हैं, स्थूल प्रकार का जो ये है विघ्न है, उसका वध होता है। इसीलिए हम लोग काली माँ को बुलाते हैं। काली माँ तमोगुण की अधिष्ठात्री है। अगर आपको तमोगुण से परे जाना तो काली माँ को आपको आह्वान करना होगा। उसके बाद महिषासुर और रक्तबीज जो कि रजोगुण से भरे हुए हैं, बदलते रहते हैं, उसके लिए महालक्ष्मी, महालक्ष्मी को आप अब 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 आधुनिक समय में देखिए, अगर महालक्ष्मी चाहिए आपको, धन भी चाहिए, तो आपको बहुत मेहनत करना चाहिए, बैठे बैठे धन नहीं आता है। तो महालक्ष्मी को आपको उजागर करना होता है। उसके बाद नेक्स्ट लेवल पे आता है कि अब हमारे पास धन है, संपत्ति है, सब है, लेकिन फिर भी अंदर में शांति आनंद नहीं है, क्योंकि हम ये समझ के बैठ गए हैं कि हम समझ चुके हैं, दुनिया दुनियादारी समझ चुके हैं, हम सब कुछ पा चुके हैं। नहीं, हमें महासरस्वती का आशीर्वाद चाहिए जो शुंभ और निशुंभ का वध करती है और हमें और आगे बढ़ने बढ़ने के लिए हेल्प करती है। और जब हम अज्ञानता और ये जो आ, संतुष्टि है, जिसे जो हम कहते हैं कि आलसी के कारण जो संतुष्टि आया हुआ है, उसके परे जाने के लिए अगर हम प्रयत्न करते हैं, उसमें महासरस्वती हमें आ, मदद करती है और तब हम आगे जाके आत्म साक्षात्कार करते हैं। तो दुर्गा सप्तशती देवी महात्म्यम या जिसे हम नॉर्थ में चंडी पाठ कहते हैं, एक सोल, एक जीवी का एक जर्नी है, एक एक यात्रा है। तो अगर हम तमोगुण में डूबे हुए हैं तो हम हमें तमस से रजस, रजस से सत्व और सत्व से भी परे जाना होता है। तो अगर हम उस दृष्टिकोण से देखेंगे और माँ को माँ को आह्वान करेंगे तो माँ हमें अवश्य मदद करेगी। और दुर्गा सप्तशती का एक स्पेशल चीज़ ये है कि जब भी हम संकट में हैं या विश्व संकट में हैं, जब हम देवी पारायणम करते हैं तो उससे जो माँ जो माँ जब प्रकट होती है, माँ का जो प्राकट्य होता है, अगर आप देखेंगे चैप्टर टू में दुर्गा सप्तशती के हर एक देवता के अंग से एक एक शक्ति निकलती है और एकत्रित होती है, एकत्रित होकर वो माँ बनती है। लेकिन एक्चुअली देखा जाए वो उस माँ से सब बने हुए हैं। हम लोग इस तरह देखते हैं वो माँ से सब देवता और सब प्रकट हुए, लेकिन उसमें लिखा गया है कैसे एक एक देवता का भगवान विष्णु का शंख जाता है, डिस्कस सुदर्शन चक्र जाता है, शिव जी का त्रिशूल जाता है, और ऐसे ऐसे एक एक देवता अपना ब्रह्मा जी अपना कमंडलू भेजते हैं। सभी देवताओं के शक्ति का जब एकत्रण होता है, एकत्रित होते हैं, तब माँ प्रकट होती है और माँ असुरों का वध करती हैं। इसी प्रकार हमारे अंदर भी सभी शक्तियाँ सोई हुई हैं, उसे उजागर करना है और उसे उजागर करने के लिए हमें अनुष्ठान लेना होगा। और ये जो चार Navratri आती है साल में, ये हमारे लिए एक मौका है, बोलते हैं ना सिस्टम को रीसेट करने का। अगर हम एक पैटर्न में बंद गए हैं, उस पैटर्न को तोड़ना है तो एक हमें, हम इंस्ट्रूमेंट को भी कैलिब्रेट करते हैं हमेशा, जिसे कैलिब्रेशन करते हैं, रीसेट करते हैं। तो ये हमें साल में चार बार मौका मिलता है। और स्पेशली शरद Navratri ऐसा Navratri होती है जहाँ लौकिक रूप से देखा जाए तो अब पंडाल है, देवी माँ का मूर्ति है, सभी लोग आपके कम्युनिटी के कितने लोग भाग लेते हैं, तो एक मौका है कि आप अपने आप को रीसेट करें। अगर आप आप में तमोगुण बढ़ गया, तमोगुण खराब नहीं है, स्वामी कहते हैं कि तमोगुण खराब नहीं है, क्योंकि स्वामी काल को भी विभाजन करते हैं। स्वामी बोलते हैं कि रात का आठ बजे से सुबह के चार बजे तक वो तामसिक पीरियड है, तामसिक काल है। सुबह चार से लेके सुबह आठ बजे और शाम को चार से लेके आठ बजे तक जो चार चार घंटा है वो सात्विक। इसीलिए उसी समय आप देखिए हम लोग मंदिर जाते हैं, ठीक है, उस समय मंदिर खुलता है, मंदिर जाते हैं। और दिन का आठ बजे से लेके शाम के चार बजे तक रजोगुण है। तो सभी चीज, सभी गुण अपने जगह ठीक है, लेकिन जब तामसिक गुण ज़्यादा हो जाता है, जब राजसिक गुण ज़्यादा हो जाता है, तब हम पथ से भटक जाते हैं। और पथ से जब भटक जाते हैं तो वापस आना है, तो ये जो रीसेट करने का जो चार Navratri भगवान स्पेशली शरद Navratri का जो मौका है, एक अनुष्ठान हम जब हम लेते हैं और Navratri में हम दुर्गा सप्तशती या कोई भी साधना हम लेते हैं, तो हमारे अंदर जो भी विघ्न है उसे हम आराम से आसानी से पार करके आगे बढ़ सकते हैं। तो ये मौका है आने वाला Navratri हम ये प्रार्थना करते हैं कि माँ हमें अच्छा बुद्धि दे, या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः। और देवी हमारी माँ है, या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः। उनकी प्रेरणा से ही सब कुछ संभव है। साई राम।
जब हम दुर्गा सप्तशती पारायण के आंतरिक महत्व के बारे में बात करते हैं तो चलिए माँ दुर्गा की प्रतिमा के बारे में थोड़ी सी और बातें करते हैं। कहते हैं तुलजापुर में माँ भवानी का एक मंदिर है। यह छत्रपति महाराज शिवाजी की कुलदेवी थी। कहते हैं शालिग्राम पत्थर से निर्मित यह मूर्ति में माँ ने एक हाथ से दैत्य के बाल पकड़े हैं और दूसरे हाथ से त्रिशूल रेकर उसका वध कर रही हैं। ऐसा प्रतीत होता है माँ महिषासुर राक्षस का वध कर रही हैं। माँ के दाहिनी ओर उनका स्नेह स्थापित है और एक ओर शांत मुद्रा में मुनि मार्कंडे बैठे हुए हैं। माँ अपने आठों हाथों में अस्त्र शस्त्र लिए पकड़े हुए हैं। 21 अक्टूबर 1963 में जब भगवान दिव्योद्बोधन देते हैं और प्रशांति निलयम में पहली बार प्रशांति विद्वान महासभा का आयोजन करते हैं, तो स्वामी कहते हैं कि देखो, जिस तरह माँ भवानी ने छत्रपति शिवाजी को तलवार सौंपी थी और कहा था जाओ धर्म की स्थापना करो और दुष्टों का नाश करो, उसी तरह यह शिव शक्ति, और ऐसा कहते हुए स्वामी स्वयं की ओर इंगित करते हैं और कहते हैं उसी तरह यह शिव शक्ति आज तुम्हारे हाथ में यह तलवार सौंप रही है, जाओ जन साधारण को शिक्षित करो और धर्म की स्थापना करो। तभी से प्रत्येक शाम को, प्रत्येक संध्या को हम देखते हैं प्रशांति विद्वान महासभा का आयोजन होता है, जहां बड़े-बड़े विद्वान, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स और पंडित अलग-अलग विषयों पर लोगों को संबोधित करते हैं और हमारा ज्ञान बढ़ाते हैं। तो Navratri से जुड़ी हुई कुछ और बातों को जानने के लिए हमारे साथ यूं ही जुड़े रहिए। जय साई राम।
ఈ మోక్షం అంటే ఏమిటని మొట్టమొదట మనం తెలుసుకోవాలి.
At all.
मोक्ष से हमारा क्या अभिप्राय है?
మోక్షము ఎన్ని అక్షరాలు? మూడు అక్షరాలు.
मोक्ष शब्द तीन अक्षरों से मिलकर बना है।
మోక్షము,
मो, क्ष, मु।
మో మోహము,
मो का अर्थ है मोह,
క్ష క్షయము.
क्ष का अर्थ है क्षय,
ఈ మో అనేటువంటిది మోహము క్షయమైనప్పుడు ముక్తి అనేటువంటిది లభిస్తుంది. ఇదే మోక్షము.
मु का अर्थ है मुक्ति। मोह के क्षय होने पर मुक्ति मिलती है, वही वास्तविक मोक्ष है।
మోహము పెరిగిపోయింది,
मोह बढ़ गया है,
దానికి హద్దు పద్దే లేదు.
उसकी कोई सीमा नहीं है।
కనుక ఈ మోహాన్ని క్షయముకు చేసుకునే నిమిత్తమై ఈ దేవి ఆరాధనలు ప్రారంభించారు.
इस मोह को नष्ट करने के लिए देवी की पूजा की जाती है।
మోహము, మోహముతో కూడినటువంటిది లక్ష్మి.
लक्ष्मी मोह की देवी है।
అది కళకళలాడుతూ వస్తుంది.
మానవుని అనేక భ్రాంతుల్లో ముంచుతుంది.
वह प्रत्येक मनुष्य को मोहित करती है।
ఎప్పుడూ కళకళలాడేదే లక్ష్మి.
लक्ष्मी सदैव प्रकाशित रहती है।
కానీ సరస్వతి కిలకిలలాడుతుంది.
सरस्वती आनंद से परिपूर्ण है।
అన్ని మాటలు ఎందుకును తన యొక్క శబ్దములను పరిశుద్ధమైనటువంటి మార్గంతో ప్రవేశపెట్టి అనేక విధములుగా మానవుణ్ణి ఉల్లాసపరుస్తుంది.
सरस्वती मनुष्य से आनंदमय वचन बुलवाती हैं।
కానీ దుర్గ తళతళలాడుతుంది.
दुर्गा तेजोमय होकर प्रकट होती हैं।
కనుకనే ఈ మూడింటిని వశము గావించుకునే నిమిత్తమై
इन तीनों पर नियंत्रण रखने के लिए
ఈ నవరాత్రుల్లో మూడు భాగములుగా విభజించి
इन नौ रात्रों को तीन भागों में बांटा गया है।
దుర్గా పూజతో ప్రారంభమయ్యి
इसकी शुरुआत दुर्गा पूजा से होती है।
లక్ష్మీ పూజతో ఆనందపడి
लक्ष्मी पूजा से आनंद की प्राप्ति कर
సరస్వతితో అంత్యమైపోతుండాలి.
और सरस्वती की पूजा करते हैं।
కనుకనే విద్యార్థులు కూడాను దుర్గాష్టమి దినము పూజలు చేస్తారు పుస్తకాలకు.
और इसलिए विद्यार्थी दुर्गाष्टमी के दिन पुस्तकों की भी पूजा करते हैं,
పుస్తకాలకు పూజ చేస్తారు కానీ మస్తకాలకు పూజ చేయరు.
लेकिन वे केवल पुस्तकों की पूजा करते हैं, किंतु मस्तक की नहीं।
కనుక ఈనాటి యొక్క నాగరికతంతా కూడాను ఈ రకంగా చాలా తేలికైపోయింది.
इसलिए आज मानवता क्षीण हो रही है।
अयि जगतो जननी कृपयासि यथासि तथानुमितासि रते। यदुचितमत्र भवत्युदरी कुरुता दुरुतापमपाकुरुते। जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। रम्यकपर्दिनि शैलसुते। रम्यकपर्दिनि शैलसुते।